नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका मोक्ष की धरती और ज्ञान की नगरी gaya में आपका स्वागत है। मैं Dhiraj Kumar read and pass GS से, और आज दोस्तों हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करेंगे और वो है आपका उद्योग। यानी हम लोग उद्योग पे बात करेंगे, यानी अर्थव्यवस्था की बात करेंगे। और दोस्तों आप जानते हो कि अर्थव्यवस्था धन का विज्ञान है, एडम स्मिथ ने कहा था। ऐसा इसलिए क्योंकि जहाँ कहीं भी जो कोई लोग अगर लगे हुए हैं तो उसका कहीं ना कहीं आपका एक मंशा है आर्थिक क्रियाओं को करना, और जब हम आर्थिक क्रिया करते हैं तो उससे हमें धन की प्राप्ति होती है। तो कहा भी जाता है कि अर्थशास्त्र में अर्थ का मतलब ही होता है धन और शास्त्र का मतलब होता है अध्ययन करना। या हम लोग अर्थव्यवस्था में पढ़ते हैं तो हम यहाँ पे फिर समझेंगे कि अर्थ का मतलब होता है धन और व्यवस्था माने व्यवस्था करना या धन का व्यवस्था करना। तो यहाँ पे भारत कहें या पूरे दुनिया की बात करें तो हर लोग किसी न किसी सेक्टर में आपका लगा हुआ है और उसका एक ही मिशन है धन को अर्जित करना। तो हम यहाँ पे आज जो टॉपिक है बहुत ही मज़ेदार है कि कोई भी कल कारखाने को स्थापित करने के लिए किन-किन भौगोलिक चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है या किन-किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, उस पर हम लोग जोर डालेंगे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे उद्योग की बात कर रहे हैं। चूँकि आप देखते हैं कि उद्योग जो है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था का रीढ़ माना जाता है, और ख़ास करके अगर लोहा इस्पात उद्योग की बात करें तो और भी ज़्यादा। तो चूँकि अगर किसी देश को विकसित होना है तो उसमें उद्योग का एक बहुत बड़ा महत्व होता है। तो हम लोग आज उद्योग पे चर्चा करेंगे कि एक उद्योग को स्थापित करने के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो चलिए अगर हम बात कर लें तो पहला जो आपका कंडीशन है, जो आवश्यक चीज़ है, वो है आपका भूमि। बता दें दोस्तों कि भूमि के अभाव में हम किसी भी कल कारखाने की कल्पना कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि हम कोई भी फैक्ट्री हवा में स्थापित नहीं कर सकते हैं, पहाड़ पे स्थापित नहीं कर सकते हैं, बंजर भूमि में स्थापित नहीं कर सकते हैं। यानी एक ऐसा भूभाग हो जहां पर हम अपनी फैक्ट्री को या कल कारखाने को स्थापित कर सकें, लेकिन वो जगह जो हो थोड़ा सा आबादी से दूर हो, क्योंकि कहीं पर भी हम कल कारखाने की स्थापना करते हैं तो बड़े स्तर पे ज़मीन मिल चाहिए और वो बड़े स्तर पे ज़मीन आपको आबादी वाले क्षेत्र में नहीं मिलेंगे। तो हम देखते हैं कि भारत में या किसी भी देश में जितने भी उद्योग धंधे या कल कारखाने को स्थापित किया गया है, वो सामान्यतः आपका वैसे भूभाग पर किया गया है जो आबादी से दूर हो और जो कंपनी स्थापित करना चाह रहा है उसे सस्ते दाम पर ज़मीन भी उपलब्ध हो जाए। तो पहला तो आपका भूमि चाहिए और भूमि भी बहुत लंबा चौड़ा चाहिए। आप देख लीजिए बोकारो स्टील जो आपका प्लांट है कितना बड़ा क्षेत्र में आपका है। तो पहला चीज़ आपका भूमि होना चाहिए और वो आबादी से दूर होना चाहिए, क्योंकि कल कारखाने से बहुत सारे आपके प्रदूषित जो आपका जो गैसें हैं वो निकलते हैं, वायु में घुलते मिलते हैं, या फिर फैक्ट्री से जो भी आपका मलबा निकलता है या जल दूषित निकलता है वो आसपास के जो आपका जल है उसमें समाहित होता है। तो अगर आबादी के बीच में इसको स्थापित करेंगे तो जाहिर सी बात है कि वहाँ का एक बड़ा सा आबादी जो है, है ना, उस प्रदूषित वातावरण से प्रभावित होगा। तो ज़मीन तो चाहिए, लेकिन वो आपका काफ़ी जो है शहर से दूर चाहिए, ताकि हम आसानी से वहाँ पे बड़े स्तर पे कल कारखाने को स्थापित कर सके। दूसरा जो है आपका पूंजी। दूसरा क्या है? पूंजी। पूंजी के अभाव में भी हम किसी भी कल कारखाने का सपना देख ही नहीं सकते हैं, क्योंकि पूंजी एक शक्ति के रूप में है और यदि आपके पास पर्याप्त पूंजी है तो आप बड़े से बड़े कल कारखाने को स्थापित कर सकते हैं। आप देखते होंगे कि यहाँ पे बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो अरबों खरबों में आपके खेलते हैं और आप चाहते हो कि एक बड़े से आपका फैक्ट्री की स्थापना करें तो उसके लिए एक आपका बहुत बड़ा अमाउंट होना ज़रूरी है। चाहे वो अमाउंट आप लोन पे लें या फिर पर्सनल हो, जैसे भी हो, लेकिन किसी भी कल कारखाने के लिए पूंजी का होना बहुत ही ज़रूरी है। पूंजी के अभाव में भी हम किसी भी कल कारखाना की स्थापना की बात सोच ही नहीं सकते हैं, है ना। तो पूंजी आपका अहम रोल निभाती है। तीसरा है आपका कच्चा माल। तीसरा जो है आपका कच्चा माल। आपको बता दें मित्रों कि कच्चा माल अगर आपको उन क्षेत्रों में नहीं मिल रहा जहाँ पर आपका कल कारखाना है, तो जाहिर सी बात है कि वो आपका कल कारखाना को काफ़ी मुश्किल होने जा रहा है। आप एक छोटा सा उदाहरण आप देखिए कि अगर मुझे गन्ना की फैक्ट्री या चीनी का उद्योग चलाना है, चीनी की फैक्ट्री स्थापित करना है और वो फैक्ट्री अगर हम झारखंड में स्थापित कर दें तो आपको पता है कि झारखंड में गन्ना नहीं होता है और चीनी के लिए आपका कच्चा माल जो हुआ वो आपका ईख या गन्ना हुआ, तो उसे हमें या तो उत्तर प्रदेश से मंगाना पड़ेगा या महाराष्ट्र से मंगाना पड़ेगा या bihar के कुछ क्षेत्र जो आपका उत्तर प्रदेश से सटा हुआ वहाँ से मंगाना पड़ेगा। तो वहाँ से माल आते आते जो है काफ़ी आपका एक तो कॉस्ट ज़्यादा लगेगा, सो तो लगेगा ही, और रास्ते में आते आते दो तीन दिन लग जाएगा, जिसके कारण गन्ना का जो रस है वो सूख जाएगा। और अगर उससे फिर हम चीनी का उत्पादन करते हैं तो जितना हम अनुमान लगाते हैं या जितना रखते थे कि इतना मात्रा में चीनी होगा, उससे काफ़ी आपका कम उत्पादन होगा, क्योंकि रस तो रास्ते में ही सूख गया। तो अगर हम चीनी का कल कारखाना अगर हम उत्तर प्रदेश या वैसे क्षेत्र में लगाएँ जहाँ पे आपका कच्चा माल आसानी से मिल जाए, उसी प्रकार से आप देखिए बोकारो जैसे है तो बोकारो में जो आपका स्टील प्लांट है वहाँ पर उसको कच्चा माल जो है आसानी से आसपास के इलाकों से मिल जाता है, जिसके कारण उस फैक्ट्री को स्थापित करने में किसी प्रकार की समस्या नहीं होती है। तो कच्चा माल भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। कच्चे माल के अभाव में भी हम कल कारखाना स्थापित, आपके पास ज़मीन भी है, पैसा भी है, लेकिन आसपास में अगर कच्चा माल नहीं है तो आप किसी भी कल कारखाने की स्थापना नहीं कर सकते हैं, या फिर आप करते हैं तो आपको बहुत सारे जो आपका समस्या है उसका सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आपको कच्चे माल पे बहुत ज़्यादा आपको जो बोझ है वो पैसे का वो गिरने वाला है। तो आप उन्हीं क्षेत्रों में आप कल कारखाने को स्थापित करना चाहेंगे जहां पर कच्चा माल जो है आसानी से आपको मिल जाए या प्राप्त हो। चलिए चौथा की बात करते हैं, तो नेक्स्ट जो है आपका मशीन की बात कर लें। मशीन भी आपका किसी भी कल कारखाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि अगर आप मान लिया सूती वस्त्र उद्योग आप स्थापित करना चाह रहे हैं और वहाँ पे मजदूर मशीन से जगह मजदूरों से आप जो है कॉटन को आप ये करें या हाथ से ही करें, है ना, या फिर आपको बता दें कि गन्ना का ही अगर उत्पादन करना चाह रहे हैं चीनी का, तो उसमें जो है आप बड़े-बड़े कढ़ाई का ही प्रयोग करें, तो वो उतना स्तर पर नहीं हो सकता है जितना कि हम मशीनी रूप से उसको कर सकते हैं। तो नए तरीके का मशीन होना भी अति आवश्यक है। मशीन के अभाव में भी जो है हम बड़े-बड़े कल कारखाने की स्थापना नहीं कर सकते हैं। यही कारण है कि आपको बता दें कि जब आपका औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुआ था तो कपड़ा बुनने का बड़ा से बड़ा मशीन वहाँ पे विकसित किया गया, और जब वो भारत में आया तो जो हाथ से बुने गए कपड़े थे उससे काफ़ी आपका सस्ता पड़ता था। और यही कारण है कि भारतीय जो अर्थव्यवस्था को उस समय आपका सूती वस्त्र उद्योग रीढ़ था वो बिल्कुल समाप्त हो गया, है ना। इसका वजह यह भी था कि मशीन का अभाव। तो किसी भी कल कारखाने को स्थापित करने के लिए आपको मशीन की भी आवश्यकता पड़ती है। इसके बाद चलिए हम लोग एक बात कर लें मजदूर का।
श्रमिक कहिए या मजदूर कहिए, श्रमिक या मजदूर। अब देख लीजिए, मान लिया कि अगर हम यहाँ, ये कोई जगह है, यहाँ पे कल कारखाने की स्थापना करें और हम मजदूर जो है साउथ अफ्रीका से मंगाएं, अमेरिका से मंगाएं, चाइना से मंगाएं, तो यहाँ पे काफ़ी आपका महंगा पड़ेगा, काफ़ी कॉस्टली पड़ेगा। तो हम उन्हीं क्षेत्रों में कल कारखाने की स्थापना करें जहाँ पे आसपास में मजदूर जो है आसानी तरीके से मिल जाए, ताकि हम अपना उद्योग धंधा में उसे आसानी पूर्वक जो है व्यवस्थित कर सकें। क्योंकि मज़दूर और मज़दूर भी कैसा होना चाहिए, तो आपका कुशल होना चाहिए, है ना। क्योंकि अगर आप बड़े-बड़े कल कारखाने स्थापित कर रहे हैं और आप छोटे तबके के या फिर कम ज्ञान वाले तबके के मज़दूर रख लेते हैं, तो आपको कंपनी में किसी न किसी प्रकार का घटना कर देंगे, जिससे आपको जो कल कारखाना है उसको बहुत स्तर पे नुकसान हो सकता है। तो एक कुशल कारीगर या मज़दूर की भी आवश्यकता पड़ती है। और अगर आप जिन क्षेत्रों में कल कारखाना स्थापित कर रहे हैं, अगर वहाँ पे आपको आसानी से मज़दूर मिल जाए तो आप आसानी से कंपनी को काफ़ी अच्छे तरह से ग्रोथ कर सकते हैं। इसके बाद आगे आते हैं हम लोग, तो नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यातायात का साधन, यातायात की बात करें, क्योंकि किसी भी कल कारखाने में जो भी आप प्रोडक्शन करते हैं तो उसको उस जगह से ले जाने के लिए बाज़ार तक अच्छी तरह से आपका यातायात का व्यवस्था होनी चाहिए। क्योंकि आप देख लीजिए कि आप बोकारो की बात करें या भिलाई की बात करें, ये पठारी क्षेत्र में ही है, लेकिन इसके बावजूद भी देखिए पहाड़ी पठार होने के बावजूद भी जो वहाँ पर यातायात का साधन है वो काफ़ी बेहतर है और बेहतर होने के कारण ही एक जगह से दूसरे जगह तक माल पहुँचाने में काफ़ी आसानी होती है। और अगर यातायात का सुविधा है और आसपास में आपका बंदरगाह है तो वो और भी मज़े की बात है। क्योंकि आप देख लीजिए झारखंड में जितने भी कल कारखाने हैं उसका नज़दीक का आपका पतन कलकत्ता पड़ता है, तो आसानी से यातायात के माध्यम से आप जो प्रोडक्शन होता है जो वस्तु, उसको आप आसानी से वहाँ तक पहुँचा देते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि यातायात के अभाव में, और यातायात भी कैसा होना चाहिए, सुगम होना चाहिए, सुरक्षित होना चाहिए। अगर यातायात सुगम या सुरक्षित नहीं है, यानी अगर रोड का बनावट सही नहीं है या फिर जाने आने में काफ़ी परेशानी है, तो आपको वहाँ पे कॉस्ट बहुत ज़्यादा गिर जाएगा और वस्तुएँ का रेट है उसे भी आपको बढ़ाना पड़ेगा। तो अन्य जगह की अपेक्षा अगर आपका वस्तु का रेट ज़्यादा है तो हो सकता है कि आपको वहाँ पे कल कारखाना को कल के डेट में बंद करना पड़े। तो सुगम व्यवस्था होना चाहिए, है ना। आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे आपका सुगम जो आपका यातायात का साधन है वो है आपका जल मार्ग। और आप अगर आपका झारखंड में कल कारखाना है और आप उस वस्तु को कलकत्ता पतन से कहीं भी भेजना चाहें तो काफ़ी आसानी से भेज सकते हैं, कम दामों में भेज सकते हैं। तो यातायात का साधन भी होना अति आवश्यक है। इसके बाद अगर हम बात करें बिजली, तो किसी भी कल कारखाने के स्थापना करने के लिए बिजली का भी बहुत बड़ा महत्व होता है, है ना। बिजली या एनर्जी के अभाव में हम किसी भी कल कारखाने की स्थापना का कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आज जो बड़े-बड़े कंपनियां हैं या उद्योग धंधे हैं उसको चलाने के लिए पर्याप्त मात्रा में बिजली की आवश्यकता होती है। आप देखते होंगे कि झारखंड में जितने भी आपका बड़े-बड़े आपके कल कारखाने हैं उसे आसपास के क्षेत्रों से ही बिजली जो है आसानी रूप से प्राप्त हो जाती है। इसलिए बहुत सारी परियोजना को भी डेवलप किया जाता है, जैसे आपका दामोदर नदी घाटी परियोजना, जिससे आपको बिजली आसानी से प्राप्त हो जाती है। तो इस प्रकार से आपका है ना बिजली भी आपको पर्याप्त मात्रा में चाहिए ताकि कल कारखाने जो हैं वो हमेशा आपका एक्टिव रहे, चलता रहे, बंद ना हो। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो है आपका जल। जल का भी उचित व्यवस्था होना चाहिए, क्योंकि जल के अभाव में भी आपको कल कारखाने में काफ़ी समस्या आ सकती है। जैसे मशीन को ठंडा करने में या फिर वहाँ पे बड़े स्तर पे जो लोग काम कर रहे हैं उसको पीने के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए आपको जल की आवश्यकता पड़ती है। तो जल का भी होना बहुत ही अनिवार्य है। जल के अभाव में भी हम कल कारखाना को स्थापित नहीं कर सकते हैं। जितने भी आप देखते हैं स्वर्ण रेखा कहिए, दामोदर नदी घाट नदी कहिए, ये सारी नदियाँ के किनारे बहुत सारे कल कारखाने को स्थापित किया गया है, जहाँ से पानी आसानी रूप से प्राप्त हो जाती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो नेक्स्ट है आपका बाज़ार की बात करते हैं ना। अब आ जाते हैं बाज़ार। अब देखिए, मान लिया कि जो भी आप वस्तु का प्रोडक्शन करते हैं तो उसका प्रयोग तो खुद करना नहीं है। जैसे मान लिया एक छोटा सा उदाहरण हम दें, अगर हम यहाँ पे कोई चॉकलेट का फैक्ट्री स्थापित करते हैं तो वो चॉकलेट पूरा बना हुआ हम खुद तो खा नहीं सकते हैं, या जितना स्तर पे हम उत्पादन कर रहे हैं वो आसपास के क्षेत्र में खप नहीं सकता है। तो इसके लिए बाज़ार की भी उपलब्ध होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कोई कल कारखाना है, वहाँ से जो भी वस्तुओं का निर्माण होता है, अगर आसपास में बड़ा सा मार्केट है तो आपका वस्तु जो है बहुत ही आसानी से वहाँ तक पहुँचा दिया जाएगा और आपका वस्तु जो है उस बाज़ार में आसानी से बिक भी सकता है। तो आसपास में एक बाज़ार होना चाहिए, है ना। जैसे आप देख लीजिए छोटा नागपुर के पठार की बात करें तो आसपास में बहुत सारे आपके मार्केट हैं, जिसमें आपका सबसे बड़ा मार्केट आपका कलकत्ता है, जहाँ पे बहुत सारे वस्तुओं का जो उत्पादन होता है फैक्ट्री में, उसको आसानी से वहाँ पे खपाया जाता है। इसके बाद और भी क्या चाहिए, इसके अलावा आपको एक चीज़ चाहिए, आपको बीमा चाहिए, है ना। आप कोई भी कल कारखाना को स्थापित कर रहे हैं दोस्तों, तो आपको बता दें कि बीमा यानी इंश्योरेंस का बहुत ही ज़रूरी होता है। मान लिया कि कोई भी आप कल कारखाना लोन लेकर के या फिर किसी तरह से आप उसमें इन्वेस्ट करते हैं और उसमें अरबों खरबों रुपया का लागत लगा हुआ है, किसी कारण से वो डैमेज हो जाता है, तो वहाँ पे अगर खुद का पैसा लगा हुआ और डैमेज हो जाए तो आप पनप नहीं पाएंगे, है ना। यानी मान लिया कि अगर हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं, अगर छोटा सा उद्योग, अगर हम सूती वस्त्र उद्योग का कारखाना स्थापित किए हैं, करोड़ों रुपया लगाए हैं बहुत मेहनत से कुछ लोन लेकर के, और अगर वो किसी कारण से वो जल जाए या नष्ट हो जाए तो फिर हमारे अंदर शक्ति नहीं रहेगा कि फिर से हम उसको डेवलप कर सके। लेकिन अगर हम उस कल कारखाने को बीमा करा देते हैं, इंश्योरेंस करा देते हैं, तो अगर उसमें कुछ नुकसान होती है तो आपका यहाँ पे काफ़ी मदद मिलता है, क्योंकि फिर से आप उस जो कारखाना है, उद्योग है, उसको फिर से आपका रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं या फिर से उसको ओपन कर सकते हैं ना। तो यहाँ पे आपको बता दें कि बीमा का भी होना बहुत ज़रूरी है। बड़े-बड़े कल कारखाने के लिए बीमा अगर नहीं रहे तो आपको बता दें कंपनियां काफ़ी लॉस में चला जाए, है ना। क्योंकि आप देखते हो कि हमेशा बड़े-बड़े कल कारखाने में दुर्घटनाएं होती रहती है और वो सारा दुर्घटना को केवल उस व्यक्ति ही जो स्थापित किया है अपने ऊपर ले ले तो वो काफ़ी नुकसान में चला जाएगा। इसलिए किसी भी कल कारखाने को स्थापित करने के लिए बीमा का भी काफ़ी महत्व होता है। इसके बाद एक और चीज़ है, एक ये देखिए आपके पास भूमि भी है, है ना, पूंजी भी है, कच्चा माल भी है, मशीन भी है, मजदूर भी है, यातायात का साधन भी है, बिजली भी है, जल भी है, बाजार भी है, बीमा भी आपने करवाया है। लेकिन एक चीज़ का होना और भी ज़रूरी है, वो है आपका साहस। अगर आपके अंदर साहस नहीं है, आपके पास करोड़ों रुपया है, अरबों रुपया है, और अगर आपके पास साहस नहीं है तो आप किसी भी कल कारखाने को स्थापित नहीं कर सकते हैं। तो साहस का भी होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपका यही साहस जो है आपको बड़े-बड़े कल कारखाने को स्थापित करने में मदद करेगा। हिम्मत जिसको कह सकते हैं, साहस, तो साहस का भी होना बहुत ज़रूरी है। अगर ये सारा चीज़ है और ये नहीं है तो आपकी के पास पैसा होने के बावजूद भी आप बड़े-बड़े कल कारखाने को स्थापित नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा भी देखते हैं कि किसी भी कल कारखाने को स्थापित करने के लिए कुछ और चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे आपका हॉस्पिटल कह दें, स्कूल कह दें, क्योंकि बड़े-बड़े कल कारखाने हैं तो वहाँ पे हमेशा दुर्घटनाएँ होते रहती है। तो इस दुर्घटना से बचाव के लिए आसपास में अगर हॉस्पिटल है या फिर उस कल कारखाने में बड़े स्तर पे लोग काम करते हैं तो अपने फैमिली को भी लाते हैं, तो वहाँ पे जो उनके बच्चे हैं उनके पढ़ाई के लिए भी आपका व्यवस्था होना चाहिए। तो आसपास में आपका स्कूल भी होना चाहिए ताकि उनके बच्चे जो हैं वहाँ पे पढ़ लिख सकें। आप देखते होंगे जब आपका बोकारो स्टील या फिर टाटा कंपनी जिसका भी स्थापना हुआ था, जब जिस जगह पे हुआ था तो बिल्कुल आपका वीरान था, बिल्कुल बंजर था। लेकिन जब अब आज वहाँ पे जाके देखें तो आपका पूरा साक्षात जो है वहाँ पे आपको एक टाउन शहर देखने को मिलेगा, जहाँ पर हर चीज़ की सुविधा मौजूद है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी उद्योग धंधे या कल कारखाने को स्थापित करने के लिए किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। तो आप इसको बार-बार रिमाइंड करें, इसको समझने का प्रयास करें और आप ये भी बताने का प्रयास करें कि किसी भी कल कारखाने को स्थापित करने के लिए और किन चीज़ों की आवश्यकता हो सकती है। तो आप कमेंट करके बताइए कि और क्या-क्या हम इसमें शामिल कर सकते हैं उद्योग धंधा को, है ना, स्थापित करने में। तो आप इसको स्क्रीनशॉट खींच लीजिए और बार-बार वीडियो को देखें। और जिसने भी अभी मेरे चैनल read एंड पास को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।